नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Knowledge For Curious में। और आज हम एक इंटरेस्टिंग पोएम डिस्कस करेंगे। ये पोएम आपके सामने गरीबी के रूप को लाकर रख देगी आपके सामने। अगेन जैसे हमने लॉस्ट स्प्रिंग पढ़ा था, लॉस्ट स्प्रिंग में आपने देखा कैसे गरीबी बचपन को निचोड़ के रख देती है, खत्म कर देती है, बचपन को बांध देती है, आजादी को खत्म कर देती है। सेम आप इसमें भी देखोगे, anelementaryclassroominslum, जो कि लिखा है Stephen Spender ने। ये है इनका full name. By the way, ये जो पूरा मैंने लिखा हुआ है इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम के ग्रुप पे मिल जाएगी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आपके जो सारे लेक्चर्स मैं बना चुका हूं आपके लिए, वो आपके Class 12 CBSE के ग्रुप में दी गई है, राइटिंग पोर्शन के राइटिंग पोर्शन वाले ग्रुप में दी गई है। तो अभी आपको इसके नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ सुनते जाइए। तो देखो, ये है इनका फुल नेम Stephen Spender, ये है इनका जन्म, ये है इनकी डेथ। एक English पोएट थे, English मतलब अंग्रेजी में नहीं लिखते थे, English मतलब ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं। नॉवेलिस्ट है, नॉवेल भी लिख चुके हैं, ऐसे भी लिख चुके हैं। और इनका जो वर्क है बेसिकली फोकस कर, करता है वो सोशल जस्टिस पे। सोशल जस्टिस बोलते हैं, कई बार इनजस्टिस वर्ड यूज किया जाता है। सोशल जस्टिस मतलब न्याय। क्या न्याय मिल रहा है समाज में? जी नहीं। पूरी दुनिया में आज किसी भी आप समाज में जाओ तो गरीब और अमीर के बीच का जो भेद है, ये सोशल इनजस्टिस है, सामाजिक अन्याय। एक बच्चा बड़े School में जाता है, वो सैंडविच खाता है, वो ऑरेंज जूस पीता है। दूसरा बच्चा जिसको सूखी रोटी तक नसीब नहीं होती, School तो बहुत दूर की बात है। तो गरीब और अमीर के साथ जो भेदभाव हो जाता है अनफॉर्चुनेटली। दूसरा क्लास स्ट्रगल, वो भी सेम है एक तरह से। अपर क्लास जो बहुत अमीर है, जिनके पास रिसोर्सेज का भंडार है, और लोअर क्लास जिन पे अभाव है। अगर इनकी पर्सनल लाइफ की बात करें तो इन्होंने अपना यूनिवर्सिटी छोड़ दी थी। यूनिवर्सिटी कॉलेज जो था इनका ऑक्सफोर्ड में, इसको छोड़ दिया डिग्री लेने से पहले, बर्लिन चले गए। बर्लिन उस समय नाजी का उदय हो रहा था। नाजी आपको पता होगा, हिटलर, जिस जो वर्ल्ड वॉर में धकेला जिसने जर्मनी को, थोड़ा सा उधर कम्युनिज्म बढ़ रहा था, हिटलर भी आ रहा था। तो उस समय इनको लगा नहीं मेरी जरूरत वहां पर है, ये वहां चले गए। इनको पॉलिटिक्स में बहुत इंटरेस्ट था। इन्होंने अपने आप को एक सोशलिस्ट और पैसिफिस्ट भी डिक्लेयर कर दिया। सोशलिस्ट कहीं ना कहीं कम्युनिज्म से, सोशलिज्म से इंस्पायर्ड है। पैसिफिस्ट मतलब एक शांति दूत, दुनिया में शांति कायम करने वाला, क्योंकि उस समय स्थिति ऐसी थी, कंडीशन ऐसी थी कि दुनिया वॉर की तरफ बढ़ रही थी। दुनिया एक वॉर देख चुकी थी, वर्ल्ड वॉर वन, उससे सब लोग पहले ही सहमे हुए थे कि यार ऐसा कुछ ना देखने को मिले। और अनफॉर्चुनेटली 1939 से 45 हमने द्वितीय विश्व युद्ध यानी सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी देखा। इनके ही का, इनके कामों की वजह से, poetry की वजह से इनको यूनाइटेड स्टेट्स की लाइब्रेरी कांग्रेस, कांग्रेस मतलब वहां पे पार्लियामेंट होता है, 1965 में इनको पोएट लॉरिएट कंसल्टेंट का दर्जा भी दिया गया, मतलब इनका सम्मान हुआ बेसिकली। हालांकि ये सब आपसे एग्जाम में नहीं पूछेंगे, पर मैं आपको हर लेक्चर में बताता हूं क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आखिर आप किसकी poetry को पढ़ रहे हो।
कितनी महान शख्सियत है जिसने अपनी पढ़ाई छोड़ी और दुनिया में शांति कायम करने निकल पड़े। इस चैप्टर की अगर शॉर्ट में बात करें तो देखो, नाम से समझ में आ रहा है एलिमेंट्री School Classroom है, मतलब एक छोटे बच्चों का School है एक स्लम में। स्लम यानी होता है झोपड़ी, तो गरीबों वाला इलाका है। ये देख सकते हो आप, बच्चों को अंधकार में दिखाया गया है, अंधेरे में, जहां पे इनका भविष्य भी अंधेरे में है एक तरह से। अंदर देख सकते हो क्लास में रोशनी नहीं है, वहां पे भी अंधकार है। ये 1964 में पोएम छापी गई थी और ये पोएम बताएगी कैसे जो सोशल इनजस्टिस है, सामाजिक जो अन्याय है उस समय का, और आज भी है वैसे अनफॉर्चुनेटली आप देखोगे तो आज भी बहुत गरीब लोग हैं जो नहीं पढ़ पा रहे हैं। पढ़ना तो बहुत दूर की बात, नहाने का पानी नहीं है लोगों के पास, खाना नहीं है, जो लॉस्ट स्प्रिंग हमने बहुत अच्छे से देख लिया। ये पोएम के बारे में एक चीज आपको बताऊं बहुत इंपॉर्टेंट, अगर आप फ्यूचर में लिटरेचर पढ़ोगे तो बहुत काम आएगी और अभी आंसर्स में भी आपको काम आएगी कि पोएम ये फ्री वर्स में लिखी गई है। फ्री वर्स का मतलब होता है मुक्त काव्य है। क्या होता है देखो, तीन तरह के, के वर्स होते हैं, मैं आगे आपको वीडियोस में कुछ समझा भी दूंगा। उसमें क्या होता है, एक फिक्स राइमिंग और मीटर होती है कि हमको मीटर का ध्यान रखना है, राइम का ध्यान रखना है। जैसे Hindi में होता है मात्रा, छंद, मतलब कौन सा शब्द कितनी जोर से बोला जा रहा है। तो कई बार ऐसा होता है कि एक जोर से एक धीरे, एक जोर से एक धीरे, इस टाइप की एक फिक्स होती है। लेकिन यहाँ पे आपको ऐसा कुछ नहीं देखना है क्योंकि ये फ्री वर्स है। फ्री वर्स मतलब होता है जहां पे कोई ध्यान नहीं रखना, बस राइमिंग जमे और भेड़ दो। कई बार राइमिंग भी नहीं जम रही होती, जैसे तैसे बना देते हैं पोएम को। जैसे Hindi में होता है, Hindi में आप देख पुरानी कविता पढ़ोगे तो उसमें सब ध्यान रखा जाता है, मात्रा, गुण, और बाद में आया मुक्त, जहां पे ध्यान नहीं रखा जाता, जो कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने स्टार्ट की थी। निराला जी की आपको पोएम में मिलेगा। सेम इंग्लैंड में भी हुआ, पहले बहुत ध्यान रखते थे और बाद में फ्री वर्स पे आ गए। फ्री वर्स मतलब ध्यान नहीं रखते हैं इन सब चीजों का। अब पढ़ते हैं इस पोएम को word to word. Far far from gusty waves these children's faces like rootless weeds, the hair torn round their pallor. The tall girl with her weighed down hat, the paper seaming boy with red eyes. अब देखो होता क्या है, फार फार मतलब बहुत दूर, गस्टी वेव से। गस्टी वेव मतलब हवा नहीं, गस्टी वेव मतलब ये है खिलखिलाते हुए बच्चे जहां पे खुशी है, एनर्जी है, उससे बहुत दूर है ये बच्चों के चेहरे। इन बच्चों के चेहरे जो कैसे हैं, रूटलेस वीड्स की तरह, इनके जो बाल हैं वो इनके पैलर पे आते हैं। ये देखो, जैसे ये बच्ची की मैंने फोटो लगाई है, अब आप देख सकते हो ये जो बच-, ये जो बाल है ये रूटलेस वीड लग रहे हैं। वीड आपने देखा होगा खरपतवार, मतलब जो जंगली पौधे उग जाते हैं ना, आपके यहाँ भी अगर गार्डन है जैसे मेरे यहाँ है, तो अगर जंगली पौधे लगते हैं तो हम क्या करेंगे, गुलाब का है, गुलाब के बगल में जंगली पौधा है, तो गुलाब रखेंगे और जंगली को उखाड़ के फेंक देंगे। तो जब उस जंगली को उखाड़ते हैं ना तो उसके जड़ समेत बाहर आ जाता है। जंगली ऐसे बहुत वीक होते हैं। तो जिस तरीके से वो जंगली पौधा होता है जिसकी जड़ें निकल चुकी है, जड़ें अलग है, बिखरी हुई है, उसका ध्यान नहीं रखा जा रहा, इस तरीके से इनके बाल, इनके पैलर, पैलर यानी इनके इस बीमारों वाले चेहरे पर आ रहे हैं। बाय the way ये जो सारे अंडरलाइन वर्ड है ना, इनके मीनिंग आपको पीडीएफ के रूप में मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। और इससे पहले के सारे चैप्टर्स के भी आपको पीडीएफ मिल जाएंगे, जहां पे इनकी एक्सप्लेनेशन मिल जाएगी और आपको वोकेबलरी मिल जाएगी हिंदी और इंग्लिश में। अब इनके जो चेहरे हैं बीमारों वाले, वहां पे बाल आ रहा है। फिर एक लंबी सी लड़की है, लंबी गर्ल का मतलब यहाँ पे क्या है, उसकी ऑफकोर्स एज ज्यादा होगी, और उसका जो हेड है वो वेट डाउन है। ऐसे स्कूल में आपने भी किया होगा, उसको हेड डाउन करके बैठना बोलते हैं। क्यों है? क्योंकि ये बड़ी है तो उसके मन में ज्यादा विचार है, विचार गरीबी के, निराशा के, तो उस चक्कर में इसका माथा नीचे है, हेड डाउन करके ये सो रही है। फिर आता है एक paper seeming boy with red size. एक लड़का है, पेपर सीमिंग मतलब बहुत पतला, कागज की तरह पतला, और उसकी आंखें रेड की तरह। रेड की तरह मतलब ऐसा नहीं, अब देखो आपने शायद डायलॉग सुना होगा, अगर कोई बहुत ज्यादा भूखा हो तो वो एक डायलॉग मारता है, और ये भूख के कारण नहीं आंखें बाहर आ रही हैं। तो आंखें बाहर आने का मतलब क्या होता है कि जब कोई व्यक्ति में न्यूट्रिशन की थोड़ी भी कमी होती है तो चेहरा अंदर चला जाता है और आंखें थोड़ी बाहर दिखाई देती है। अगर आपको कभी लाइफ में सात आठ दिन का बुखार हो, लाइक मलेरिया, जॉन्डिस, अगर ऐसे हो नहीं, भगवान ना करे, पर अगर कभी हुआ हो या आपने खाना नहीं खाया हो तो आपको पता होगा कि आंखें बाहर आने लगती है कमजोरी के कारण। इसीलिए इस बच्चे को बोला गया है बॉय विद रेड साइज, क्योंकि बॉय इतना कमजोर है, इतना अंडर नरिश्ड है, कुपोषित है कि इसकी आंखें बाहर दिखती हैं, चेहरा अंदर घुसते जा रहा है, आंखें बाहर आ रही है इस चूहे की तरह। चूहे का भी साथ यही होता है ना। आगे बढ़ते हैं। The stunted, the stunted unlucky hare of twisted bones reciting a father's gnarled, ये नाल्ड ठीक है, जी साइलेंट है, gnarled disease his lesson from his desk. अब होता क्या है, इसके बाद एक और बच्चे पे नजर जाती है। ये बच्चा क्या है, अनलकी हायर बोला गया है, मतलब इसको क्या है, ऐसी बीमारी है, ये रिकेट्स जैसी बीमारी है जिसमें हड्डियां टेढ़ी हो जाती हैं। देखो इस इमेज में ना, मैंने रियल इमेज नहीं लगाई, रियल मतलब कार्टून इमेज लगाई है क्योंकि बाकी की इमेज को देख के आप थोड़ा सा नर्वस हो जाते। अगर मैं ऐसी कोई इमेज लगाता ह्यूमन वाली, तो देखो कार्टून से भी आप समझ जाओगे कि इसका पैर जो टेढ़े हैं, तो हायर इसलिए बोला गया है इसको, हायर मतलब होता है उत्तर, उत्तराधिकारी, तो उसके पिता को भी होगा पोलियो या ऐसी कोई बीमारी, रिकेट्स हड्डियों की, और इस बच्चे को भी है जिसमें हड्डियां ट्विस्ट हो जाती है कमजोरी के कारण या और बीमारी के कारण। तो हो क्या रहा है, reciting a father's gnarled disease his lesson from his desk, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जैसे ये देखो, ये क्लास है, ये रही डेस्क, पीछे डेस्क के पीछे बैठा है लड़का, ठीक है। अब ये जब लड़का खड़े होके स्टोरी को सुनाता है या कोई टॉपिक अपना सुनाता है, तो एक तो ये टॉपिक को भी सुना रहा है, ठीक है, टॉपिक सुना रहा है, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। पर जब हम इसको देखते हैं कि इसकी हड्डियां टेढ़ी हैं, जैसे मान लो ये हाथ है तो ये टेढ़ा है, हाथ टेढ़ा है, पैर टेढ़े हैं, तो हमको समझ में आता है कि यार इसके ये बीमारी है, इसकी पुश्तैनी बीमारी है, इसके पिता को भी है। तो ये कॉन्शियसली और इंटेंशनली क्या सुना रहा है? चैप्टर, पर अनइंटेंशनली क्या सुना रहा है? पिता की डिजीज। तो जब हम इसको देख रहे हैं तो हमको दोनों चीजें मिल रही है, एक ये टॉपिक सुना रहा है, वो टॉपिक हमको समझ में आ रहा है, मतलब जो भी वहां पे देख रहा होगा, और दूसरा इसके पिता की जो बीमारी है ये हमारे सामने हमको दिख रही है। यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब होता क्या है, at the back of the dim class one unnoted sweet and young, his eyes live in a dream of squirrels came in tree room other than this. अब होता क्या है, इस पूरी क्लास में कहीं पीछे पीछे मैं दिखा देता हूं आपको, जैसे मान लीजिए क्लास है तो यहाँ देखो बहुत ज्यादा लाइट तो होती नहीं है आजकल, तो क्लासों में एलईडी वगैरह लग जाती है, गरीबों के क्लास में तो होता नहीं है। तो जैसे मान लो यहाँ तक लाइट आ रही है, यहाँ तक लाइट आ रही है, बट पीछे वाले एरिया में तो लाइट आती नहीं है। अगर आपके स्कूल में भी कभी आपने देखा होगा लाइट चले जाती है तो पीछे का एरिया डिम हो जाता है। तो ये पीछे का जो डिम एरिया है, यहाँ पे एक लड़का बैठा है जिस पे किसी का ध्यान नहीं जा रहा, और उस वो जो लड़का है वो खोया हुआ है, विंडो से बाहर देख रहा है, कहीं पे जो भी छेद है या विंडो है वहां से एक पेड़ को देख रहा है, और पेड़ में क्या देख रहा है वो स्क्विरल का गेम, जो गिलहरियां हैं वो अपने ट्री रूम यानी अपने जो छेद होता है ना पेड़ में, जो गिलहरी के लिए घोंसले का काम करता है, उसमें वो खेल रही है। तो बच्चा खोया हुआ है, मतलब इस बच्चे की मासूमियत अभी तक जिंदा है। ये जो गरीबी है उस गरीबी ने इसकी मासूमियत को खत्म नहीं किया, इसकी इमेजिनेशन को खत्म नहीं किया, इसका बचपन अभी जिंदा है, गरीबी उसको खा नहीं गई जैसे बाकी लोगों के बचपन को खा गई है। इसी के साथ पहला स्टैंजा खत्म, सेकंड पे आते हैं। ऑन सार, ये सोवर नहीं होते, या तो उसको आप सावर बोल सकते हो या सार बोल सकते हो, सोवर मत बोलना बस। ऑन सार, तो मैं सार बोलूंगा ब्रिटिश के हिसाब से, अमेरिकन के हिसाब से इसको बोलते हैं सावर, मैं ब्रिटिश को फॉलो करता हूं तो sour. On sour cream walls, donations, Shakespeare's hat, cloudless at dawn, civilized dome, riding all cities, belled flowery, Tyrolese valley, open-handed map, awarding the world its world, and yet for these children, these windows, not this map, their world. तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि बहुत ज्यादा राइमिंग नहीं है, ठीक है, बहुत कम राइमिंग से ही काम चल रहा है। अब देखो होता क्या है कि अब क्लास का दृश्य बताएं कि क्लास की दीवारें कैसी है, सार क्रीम मतलब ऑफ वाइट, जैसे आप इसमें देख रहे हो ना, पेंट जाने कब हुआ होगा, कितने वर्षों पहले ऐसा बनी होगी जब क्लास, अब पेंट है नहीं तो वो जो व्हाइट कलर था वो ऑफ हो गया, खत्म होते गया, उस पर धूल चढ़ गई, कलर उतर गया, उतर गया। और डोनेशन है, डोनेशन का मतलब है जो लोगों ने दान में दी हुई चीज है। जैसे बहुत लोग होता है ना कि अब मान लो पेंटिंग आपकी उखड़ गई, अब कौन पेंट करेगा यहाँ पे, एक फोटो लगा दो, तो इस तरीके से उसको ढकने के लिए बहुत लोग दान में दे जाते हैं कि तस्वीर लगा दो। तो किसी ने शेक्सपियर की तस्वीर दान दी, किसी ने मैप दान में दिया, किसी ने कोई और तस्वीर दान दी, जैसे ये दोनों की तस्वीरें दान दी हुई है।
जैसे ये है टारोलीस वैली, इसकी भी तस्वीर दान दी, यहाँ पे लग गई। इस तरीके से लोगों ने दान दी। तो वो बता रहे हैं दीवार पे क्या क्या सीन है। तो पहला सीन क्या है, एक ऐसी सुबह जो क्लाउडलेस है डॉन पर, मतलब उस समय वहां पर जैसे ये सनराइज है तो बादल नहीं है, सन दिख रहा है आपको, ठीक है। राइडिंग ऑल द सिटीज मतलब पूरे शहरों का सन दिख रहा है हमको यहाँ पे। सिविलाइज्ड डोम का मतलब ये, सिविलाइज्ड, सिविलाइज्ड डोम का मतलब क्या है कि आधा दिख रहा है। देखो ये इमेज में मैं पूरा दिखाया है, पर सुबह जब सूर्योदय होता है तो आधा दिखता है, ठीक है। ये आधा ही कर देता हूं मैं इसको। तो ये आधा क्या होता है, डोम दिखता है, डोम शेप में दिखता है ये। हर शहर का जब सूर्योदय हो रहा होता है, बिल्डिंग्स के पीछे दिख रहा होता है, आधा दिख रहा होता है ये, ठीक है। इसी को बोला गया सिविलाइज्ड डोम यानी राइजिंग सन। फिर और क्या दिखता है हमको, बेल्ड फ्लावरी टारोलिस वैली, ऐसी एक वैली जहां पे फूल ही फूल है, मतलब घंटियों की तरह फूल है, इन वादियों में घंटियों की तरह फूल लटक रहे हैं। फिर बात आती है मैप की, तो ओपन हैंडेड मैप जो दुनिया को दुनिया गिफ्ट कर रहा है। ये ओपन हैंडेड मैप मतलब मैप कोई ये तो नहीं कहेगा आप अमीर हो या गरीब हो, आप तो देख सकते हो ना। अब आप चाहे आप, वैसे अभी आप, अम, Class 12 में हो, अगर आप 9th में होते तो क्या मैप नहीं देख पाते, थर्ड में मैप नहीं देख पाते, समझ में नहीं आता, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। देख तो पाते ना, ओपन हैंडेड है ना मैप, तो सबको कह रहा है आओ देखो, दुनिया को दुनिया गिफ्ट करता हूं मैं। हम लोग दुनिया में रहते हैं पर हमको पता था क्या दुनिया का शेप जब तक मैप नहीं बना। आज मैप की वजह से आप एक रुपए में मैप खरीद सकते हो या गूगल पे डाल सकते हो वर्ल्ड मैप, आपको दिख जाएगी दुनिया, ऐसी होती है दुनिया। तो दुनिया को दुनिया किसने गिफ्ट की? मैप ने। And yet for these children these windows not this map their world. परंतु इन बच्चों के लिए ये मैप इनकी दुनिया नहीं है, न इनको मैप कोई समझाने वाला है और न इतनी आजादी है। इनकी दुनिया सीमित है इनकी खिड़कियों तक, इनकी गरीबी तक, क्योंकि गरीबी ने इनकी सोच को, इनकी फ्रीडम को, सबको खत्म करके रखा है, उसको रोक के रखा है, चोक करके रखा है। Where all their futures painting with a fog, painted with a fog, a narrow street sealed in with a lead sky, far, far from rivers, caves and stars of words. होता क्या है यहाँ पे इनका जो फ्यूचर है वो पेंटेड किससे है? फॉग से। तो ये जिसमें मैंने इमेज यूज किया हुआ ना, देखो जैसे मान लो ये बच्चा है, इसको भविष्य नहीं दिख रहा, क्यों? उसके आसपास फॉग है। आप भी कभी ओस में गए होगे, धुंध में, सर्दियों में तो हमको दिखता है आसपास कुछ, एक अनसर्टेनिटी होती है ना, लैक ऑफ क्लैरिटी होती है ना, ऐसे बच्चों की है। न कोई पढ़ाने वाला, न कोई उम्मीद, न कोई जानकारी, न अच्छी एजुकेशन। तो ये जो गरीबी की जो धुंध है, this is fog of poverty, fog of hopelessness, निराशा, डिस्पेयर, वो भी निराशा होता है। तो इन सब की जो धुंध है उसने इन बचपन को बंद करके रखा है।
और होता क्या है कि एक नैरो स्ट्रीट है जो इनको लेड स्काई की तरफ लेके जा रही है, मतलब अभी तो इनका जो फॉग में है ये लोग, ठीक है, और एक छोटी सी सड़क पे ये लोग चल रहे हैं, मतलब गरीबी, और एक दिन ये लेड स्काई तक पहुँच जाएँगे। लेड स्काई मतलब हमेशा के लिए सब कुछ इनके लिए खत्म हो जाएगा। आगे एक और लाइन इससे मैच करेगी तो मैं आपको और बताऊँगा। और इनका बचपन दूर किससे है? नदियों से, केप्स, केप होता है ये, ठीक है, लैंड का एरिया जो पानी के ऐसे बीच में हो, नदी के या समुद्र के, जैसे केप ऑफ गुड होप। तो रिवर से, केप से और शब्दों के सितारों से, मतलब ज्ञान से, ये शब्दों के सितारे, इन सबसे ये लोग क्या है, बहुत दूर हैं। मतलब एजुकेशन इनके पास नहीं है, उम्मीद भी नहीं है। अब फिर वो क्या कहते हैं कि surely Shakespeare is wicked, wicked, the map is a bad example with ships and sun and love tempting them to steal for lives that slyly turn in their cramped holes from fog to endless night. होता क्या है, वो कहते हैं कि ये जो शेक्सपियर है ये विक्ड है इनके लिए। विक्ड क्यों है? अब भाई शेक्सपियर के काम बताने वाला कौन है कि शेक्सपियर ने 500 से ज्यादा पोएम लिखी, ड्रामा लिखे, बहुत बड़े राइटर हैं, English लिटरेचर इनके बिना अधूरा है। कौन बताएगा इनको ये? कोई नहीं। तो इनके लिए तो ये दुष्ट हुआ ना, ये तो मन से कहानी बनाएँगे, ये शायद एक दुष्ट होगा, इसी ने हमको गरीबी दी होगी, वो कहानी बना सकते हैं, कोई पढ़ाने वाला नहीं है। मैप एक बैड एग्जाम्पल है, इनको क्या मैप समझ में आएगा बताओ? ये क्या खुद को ढूंढेंगे, खुद दिखेंगे ही नहीं इनको, अपना स्लम तो दिखेगा ही नहीं उसमें, कौन समझाएगा इनको map? With ships and sun and love tempting them to steal. तो ये जो शिप है, सन है, यानी लव है, मतलब बाहर की जो उन्नति है, सूर्य है, प्रेम है, वो सब क्या कर रहा है? वो इनको आकर्षित कर रहा है चोरी करने को। क्यों? क्योंकि देखो रिसोर्सेज तो इनको मिलनी नहीं है, पढ़ाई लिखाई कोई करवा नहीं रहा, बड़े होके अगर इनको अमीर बनना है, अगर इनको वो संसाधन चाहिए, अच्छा खाना चाहिए, अच्छे कपड़े चाहिए, तो इनके पास क्या ऑप्शन बचेगा? स्टील। यानी हम गरीबी जो है, गरीबी से हम क्राइम को पैदा करते हैं। यहाँ पे वो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि जब गरीबी होगी, बच्चे को रिसोर्सेस नहीं मिलेगी, तो रिसोर्सेस के लिए जब तक वो बड़ा होगा उसके पास कोई पढ़े लिखे वाला ऑप्शन तो होगा नहीं, एक ही ऑप्शन बचता है कि वो चोरी करे, डाका डाले, लूटे, झूठ बोले, बेईमानी करे। और होगा इनकी जिंदगी कहाँ जा रही है देखो, for life that slyly turn in their cramped holes. ये जो लाइफ है इनकी वो धीरे धीरे कहाँ जाती है, इनकी क्रैम्प्ड होल यानी इनकी झोपड़ियों में, इनकी बेसिकली काल कोठरियों में, अंधेरे कमरों में जहाँ ही रहते हैं। और फॉग से ये कहाँ जाते हैं, एंडलेस नाइट। मैंने कहा था ना एक लाइन आएगी आगे, तो ये जो फॉग है यहाँ पे अनसर्टेनिटी है, मतलब पॉसिबिलिटी है। जैसे आप अगर धुंध में हो तो क्या आप हमेशा धुंध में रहोगे? आपको पता हो ना कि अभी धुंध है, जैसे ही रोशनी आएगी मैं देख पाऊँगा, गाड़ी की लाइट चालू है, टॉर्च है तो मैं देख पाऊँगा। लेकिन अगर आप एक ऐसी एंडलेस नाइट में हो जो जहाँ का कभी सूर्योदय होना ही नहीं है, एक ऐसी रात जहाँ सिर्फ अंधेरा है, न रोशनी है न कोई उम्मीद, तो यही इनके बचपन का हाल है। अभी बचपन में क्या है, ये थोड़ी सी उम्मीद है कि काश कोई आ जाए। फोर्थ स्टेंजा में आप देखोगे काश कोई आ जाए, कुछ तो हो सकता है, कोई इनको पढ़ा दे, कोई संभाल ले, कोई कानून आ जाए। अभी उम्मीद है, लेकिन जब ये बड़े हो जाएंगे तब क्या होगा, तब तो बुद्धि टस हो जाएगी, नहीं पढ़ पाएंगे और हमेशा के लिए बचपन गरीबी में समा जाएगा और इनके पास गरीब मरने के सिवाय कोई नहीं रहेगा चारा। आगे third stanza, on their slag heap these children wear skin peeped through by bones and spectacles of steel with mended glass like bottle bits on stones. All their time and space are foggy slum, so blot their maps with slums as big as doom. अब वो क्या कहते हैं कि ये अपने स्लैग हीप पे, स्लैग हीप का मतलब है यहाँ पे जो गंदगी है माहौल में, यानी झोपड़ी के आसपास जो गंदगी होती है ना, कचरा होता है, सफाई सिखाने वाला तो है नहीं, वहां कौन आके गाएगा स्वच्छता अभियान, कोई नहीं है वहां सिखाने वाला। तो अपने स्लैग हीप पे जो बच्चे बैठे होते हैं, इनकी स्किन, मानो स्किन को पहने हुए हैं, जो इनकी हड्डियों से दिखती है, यानी इतने पतले हैं, आप देख सकते हो इस इमेज में। अगेन मैंने कार्टून यूज किया है, अगर मैं इंसान वाली इमेज यूज करता आपको थोड़ा सा हर्ट होता क्योंकि बहुत ज्यादा वो दिखती हैं गरीबों वाली और बहुत ज्यादा इमोशनल दिखती हैं, तो इमोशन हर्ट हो सकते थे आपके। तो स्लैग हीप पे यानी गरीबों वाले माहौल में बच्चे जब स्किन पहने हुए हैं, यानी इतने गरीब हैं कि इनकी हड्डियां और स्किन दिखती हैं, हड्डी के ऊपर डायरेक्ट स्किन दिखती है। ये जो चश्मे पहने हुए हैं स्टील का बना हुआ है, यानी अच्छे चश्मे अफोर्ड नहीं कर सकते, आंखें कमजोर है ऑफकोर्स, अंधेरे में रहेंगे, अंधेरे में पड़ेंगे तो आंखें तो कमजोर होंगी ही। तो ये स्पेक्टिकल्स ऑफ स्टील पहने हुए हैं जो मैंडेड ग्लास है, चटका हुआ है, मतलब कांच को जोड़ जोड़ के चश्मा बनाया गया है। ऐसा लगता है कि मान लो कांच के टुकड़े स्टोन पे पड़े हुए हों, मतलब जब ये लोग पहनते हैं ना स्टील के स्पेक्टिकल जहां पे कांच चटका हुआ होता है, तो ऐसे लगता है कि कांच के टुकड़े पत्थर पे पड़े हुए हैं, ऐसा दिखता है। ये सिमिली है एक तरह से, उसको कंपेयर किया गया है, लाइक यूज किया ना, मेरे नोट्स में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा simile. All of their time and space are foggy slum. इनका टाइम एंड स्पेस है क्या, इनके लिए पूरी जिंदगी, इनका बीतता हुआ वक्त क्या है, ये फॉगी स्लम। फॉगी मतलब ऐसा नहीं कि वो धुंध है सर्दी की वजह से, फॉगी का मतलब जहां पे गरीबी है, अंधकार है, अनसर्टेनिटी है, होपलेसनेस है, डिस्पेयर है, निराशा भरी पड़ी है हर जगह। इसीलिए आप क्या कर सकते हो, एक काम करो, इनके मैप को भी ब्लॉट कर दो, मतलब इनका जो मैप है उसको भी पूरा का पूरा ऐसे कालिक पोत दो उस पे, जैसे इनकी जिंदगी पे पुती हुई है, जैसे इनके जो स्लम है वो क्या है, स्लम क्या है, इनका डूम है, विनाश है ना, तो ऐसे इनका मैप भी लो और ऐसे करके उसको पूरा बंद कर दो।
क्योंकि मैप तो कोई मतलब का नहीं जब कोई पढ़ाने वाला नहीं है। जब बचपन पूरा अंधकार में ही बीतना है, बड़े होके भी गरीब ही मरना है, क्रिमिनल बनना है, तो क्या फायदा? तो क्यों उनको ये मैप दिखाया जा रहा है, दान में दिया हुआ है? इस मैप को भी ऐसे कर करके, जैसे मैं इस इमेज में कर रहा हूँ ना, ये पोएट की फीलिंग्स है कि इसको ऐसे कर करके आप भी क्या करो, उसको ब्लॉट कर दो, पूरी कालिख पोत दो, या इस पे ऐसे आप कलर लगा दो, इनको दिखा दो कि ये तुम्हारा भविष्य है, यहाँ तुम्हारी जिंदगी खत्म होगी। तो यहाँ आप देख सकते हो कितनी निराशा मैं आपको शब्दों में दिखा रहा हूं और कितनी निराशा पोएट ने, Stephen Spender ने लिखी है। अब थोड़ा सा आशा की तरफ बढ़ते हैं, आखिरी स्टैंजा, अब थोड़ी सी आशा। Unless governor, inspector, visitor, this map becomes their window and these windows that shut upon their lives at catacombs. जब तक कोई गवर्नर, कोई इंस्पेक्टर, कोई विजिटर नहीं आता तब तक, और जब तक नहीं आएगा, मतलब जब तक कोई नहीं आएगा और जब तक ये जो मैप है ये इनकी विंडो नहीं बनता, यानी इनको दुनिया देखने की परमिशन नहीं मिलती, इनको इस गरीबी से मुक्ति नहीं मिलती। अभी विंडो इनकी लिमिट है, विंडो से बाहर नहीं देख पाते, एक दिन इनकी लिमिट मैप होगा, पूरी दुनिया देखने की शक्ति, पूरी दुनिया देखने की इच्छा, पूरी दुनिया देखने की समझ, भरोसा, उम्मीद। उम्मीद से बड़ी कोई शक्ति नहीं होती, उम्मीद। क्योंकि अभी जो विंडो है, इनकी जो विंडो है गरीबी है, आसपास की जो रियल विंडोज हैं, इनकी जो लिमिट्स हैं, वो क्या करती है, इनकी जिंदगी को कैटाकॉम्स की तरह बंद कर दी, यानी कब्र की तरह। जैसे कब्र की होती है ना ऊपर की मिट्टी, कब्र बेसिकली मतलब एक इंसान है उसको आपने कब्र में बंद कर दिया तो क्या हुआ, जो पूरी उम्मीद है वो गई, लाइफ तो खत्म हो गई ना। ऐसे इनकी विंडो क्या करती है, इनकी जिंदगी को खत्म, आर आई पी बना देती है, रेस्ट इन पीस, खत्म। लेकिन कोई गवर्नर आएगा और एक दिन, ये उम्मीद है यहाँ पे, देखो ऑप्टिमिस्टिक है वो, क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाएगा कि पोइट का मूड कैसा था, तो ऑप्टिमिस्टिक है कि कोई आएगा, ये आपने पक्का देखा होगा, सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़े सब बढ़े, स्कूल चले हम, तो ये सिमिलर फीलिंग है, ठीक है। वहां पे तो स्कूल चले हम नहीं बोलते, बट, uh, फीलिंग सिमिलर है। देखो आखिरी stanza, break oh break open till they break the town and show the children to green fields and make their world run azure on gold sands and let their tongues run naked into books, the white and green leaves, green leaves open, history theirs whose language is the sun. तो यहाँ पे बहुत ऑप्टिमिस्टिक है, वो कहते हैं ब्रेक ओ ब्रेक, तोड़ दो तोड़ दो, तब तक जब, जब तक ये टाउन को ब्रेक ना करे, मतलब ये टाउन में ना पहुंच जाए, स्लम से, स्लम मतलब कहाँ होता है ऑफकोर्स शहर के बीच में, आप सिटी सेंटर में तो बनाओगे नहीं स्लम, स्लम कहाँ जो शहर से दूर है, तब तक जब तक ये बच्चे टाउन में ना पहुंच जाए या टाउन इन तक ना पहुंच जाए, मतलब उन्नति, प्रॉस्पेरिटी, विकास इन तक ना आए, और इन बच्चों को ग्रीन फील्ड्स दिखाओ, हरियाली दिखाओ, इनको दुनिया इनका फील्ड होना चाहिए। Run azure on gold sands मतलब ये सुनहरी मिट्टी पर चलें, और ऊपर नीला आसमान हो। अज्योर मतलब होता है नीला, तो जहां पे नीला आसमान हो, नीचे गोल्डन सैंड्स हो, गोल्डन धरती हो, इनकी जो जीभ है वो किताबों में नेकेड चले, मतलब वो तम से पढ़ी पढ़ती जाए पढ़ती जाए। व्हाइट और ग्रीन लीव्स ओपन हो, व्हाइट और ग्रीन, व्हाइट लीव्स मतलब होता है पढ़ाई, जैसे ये व्हाइट स्क्रीन आपकी व्हाइट किताब, ग्रीन लीव्स मतलब होता है हरियाली, नेचर। तो नेचर और पढ़ाई दोनों इनके पास हो, क्योंकि इतिहास वही बनाता है जिनकी भाषा होती है सन, यानी जिसके पास आजादी नहीं है वो इतिहास कभी नहीं बनाएगा। कुछ लोग आजादी को लेने में इतिहास बनाते हैं, जैसे मैंने अभी एक चैप्टर पढ़ा था Class 10th के लिए, नेल्सन मंडेला। आप भी Class 12 में चंपारण वाला चैप्टर पढ़ोगे, इंडिगो। तो वो आजादी प्राप्त करने के लिए इतिहास लिखा गया, और जिसके पास आजादी मन में नहीं है वो कभी इतिहास नहीं लिख सकता। महात्मा गांधी के मन में आजादी थी, उनकी भाषा थी सूर्य। भाषा सूर्य होना, लैंग्वेज सन होना मतलब होता है आजादी। तो जिसके मन में आजादी है वो इतिहास लिख सकता है, जो बंधा हुआ है निराशा से वो कभी इतिहास नहीं लिखता। अब बारी है इन जो पोएम के पूरे हमने स्टैंजा पढ़े उनमें देखते हैं पोएटिक डिवाइसेस, यानी फिगर ऑफ स्पीच कहां पर कौन सा आया। सबसे पहले पहला स्टैंजा, ये है आपके सामने पहला स्टैंजा हम पढ़ चुके हैं। मैं आपको खाली बता देता हूं पोएटिक डिवाइस, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब देखो बाय the way ये भी आपको लिखा हुआ मेरे नोट्स में मिल जाएगा। सिमिली, सिमिली कैसे यूज हुआ यहाँ पे, बच्चों को कहा गया है रूटलेस वीड, यानी जिस बिना जड़ वाले जो जंगली पौधे हैं। तो यहाँ पे लाइक वर्ड यूज किया है। लाइक वर्ड मतलब होता है जब हम उपमा अलंकार का प्रयोग कर रहे हो, सा, सी। मेटाफोर मतलब होता है डायरेक्टली हम कह दें, जैसे पेपर सीमिंग बॉय, तो पेपर जैसा दिख रहा है, पेपर जैसा पतला नहीं, पेपर जैसा। यहाँ पे रूटलेस रूटलेस है ना, तो देखो तो वो कह रहे हैं पेपर सीमिंग मतलब कागज सा पतला, लाइक वाइक यूज नहीं किया, पेपर सीमिंग खाली, तो ये मेटाफोर हो गया। अब रिपीटेशन मतलब होता है पुनरुक्ति अलंकार, जहां पे कोई चीज को रिपीट किया होगा, जैसे फार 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 दो बार आया ना, फार फार। अच्छा बाय the way अगर आप यहाँ पे पेपर सीमिंग को सिमिली भी लिखते हो तो भी वो सही होगा। ये मैंने काफी सारी वेबसाइट्स और बुक से देखा तो मेटाफोर दिखाया जा रहा था, बट I consider कि इसको अगर आप सिमिली बोलोगे तो भी ये सही होगा, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है कागज जैसा लड़का, पर क्वालिटी नहीं बताई गई, इसलिए इसको मेटाफोर कंसिडर कर सकते हो। पर अगर आप सिमिली लिखते हो तो मोस्ट प्रोबेबली वो सही होगा। अगले स्टैंडा पे बढ़ते हैं। Okay, stanza second on sour cream creams वाला पढ़ चुके हैं। सबसे पहला मेटाफोर है दीवारों को बोला गया है सार क्रीम वॉल्स, यानी ये नहीं बोला गया सार क्रीम जैसा, सार क्रीम जैसा ही बोला गया, जैसे दही का होता है ना, खट्टे दही का रंग या किसी, अ, दूध की क्रीम का रंग जो ऑफ वाइट होता है, वाइट से थोड़ा गंदा मटमैला, तो मटमैला दीवार बोल दी गई है। फिर एक और मेटाफोर है कि बच्चों के लिए, बच्चों के भविष्य को दिखाया गया है नैरो स्ट्रीट से, एक पतली सी जो कि इनको लेड स्काई यानी अंधकार की ओर लेके जा रही है। फिर आता है अल्यूजन। अल्यूजन में क्या होता है, हम किसी एक पर्सनैलिटी की बात करते हैं, मतलब किसी फेमस पर्सनैलिटी का नाम लेते हैं, जैसे शेक्सपियर का नाम लिया गया था या फिर टायरोलीस वैली एक फेमस जगह का नाम लिया गया था, उसको बोलते हैं अल्यूजन। अगेन फार फार दो बार आया तो रिपीटेशन हो गया, यानी पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। थर्ड में देखते हैं, सबसे पहला मेटाफोर है घर को बोला गया है क्रैम्ड होल्स, काल कोठरियां या छेद, पतले पतले छेद बोला गया घर को। अब घर तो छेद नहीं हो सकता ना, कंपेयर किया गया है। सिमिलरली एक है स्लैग हीप। स्लैग हीप मतलब ऐसे होता है कचड़े का ढेर। अब कचड़े का ढेर तो नहीं होगा लिटरली, झोपड़ी है लेकिन कचरे का ढेर तो नहीं है। तो अनहाइजीनिक जो सराउंडिंग है, जो आसपास की गंदगी है, उसको सीधा कचड़े का ढेर बोल दिया, एकदम उसको हाई लेवल पे ले गए हमको एक्सप्लेन करने के लिए, एम्फेसाइज करने के लिए। ये भी मेटाफोर है। सिमिली, सिमिली क्या है कि ये बॉटल बिट्स ऑन स्टोन से लाइक वर्ड यूज किया गया है कि उनके जो रिपेयर्ड स्पेक्टिकल्स हैं वो दिखते हैं, लाइक यूज किया गया है इसलिए सिमिली है, मेटाफोर नहीं है। एलिटरेशन क्या है? एलिटरेशन का मतलब होता है अनुप्रास अलंकार, जब एक ही लेटर को बार बार यूज किया गया हो, जैसे चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदी के चमचे से चटनी चटाई, च च च आया ना बार बार। ऐसे English में होता है फ्रॉम फॉग, तो यहाँ पे देखो आ, ऐसी bad beast, badly beast, from fog, फ फ है दोनों बार एफ एफ, तो ये हो जाएगा एलिटरेशन। अब देखो फोर्थ, बहुत ऑप्टिमिस्टिक था ये मेटाफोर। पहला ये बुक और नेचर को दिखाया गया था व्हाइट और ग्रीन लीव्स से, ठीक है। कई बार है ना पन्नों को लीव्स बोला जाता है, आपको पता होगा, पेपर्स जो होते हैं ना उसको लीव्स भी बोलते हैं। तो व्हाइट लीव्स मतलब कागज, ग्रीन लीव मतलब हरियाली, नेचर, तो ये मेटाफोर हो गया। किताबों को दिखाया व्हाइट लीव, नेचर को दिखाया ग्रीन लीव। एनाफोरा, एनाफोरा मतलब होता है कि दो बार हमने शुरुआत की एक ही वर्ड से, रन से। यहाँ पे देखो रन रन। तो इसी के साथ ये लेक्चर खत्म होता है। अगर आपको पसंद आया हो ये काम Stephen Spender का तो उसको लाइक करो, शेयर जरूर करो अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस का बटन दबा दो आगे के वीडियोस के लिए। And finally.